Right message, right communication. Country inside news.
आज की बात में हमारे साथ मौजूद हैं सुनील पांडे सर, राजनीतिक विशेषज्ञ। आज हम लोग बात कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी का, और कांग्रेस पार्टी राजस्थान में क्या कर रही है, जो कांग्रेस के नेतृत्व है सचिन पायलट के साथ क्या ईमानदारी नहीं बरत रही है, सचिन पायलट के साथ क्या धोखा कर रही है। अशोक गहलोत लगातार सचिन पायलट को कमजोर करने का प्रयास कर रहे हैं और राहुल गांधी लगातार भारत जोड़ो यात्रा में सचिन को साथ लेकर चल रहे हैं, लेकिन इसका कोई असर अशोक गहलोत पे नहीं हो रहा है और फाइनली अशोक गहलोत कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है। कांग्रेस को नज़दीक से समझने वाले राजनीतिक विशेषज्ञ सुनील पांडे सर, आप क्या कहेंगे कांग्रेस नेतृत्व को सर कि क्या वहाँ फिर पंजाब की पुनरावृत्ति तो नहीं हो जाएगी?
देखिए, मामला ऐसा है कि ये इसी साल नौ राज्यों में चुनाव है, जिसमें तीन सत्ता में कांग्रेस है, लेकिन कांग्रेस दूसरे पार्टियों से ज़्यादा भीतरघात से परेशान है। आप राजस्थान की बात कर रहे हैं, राजस्थान भीतरघात से नहीं, सामने सामने घात हो रहा है। मुख्यमंत्री हों या आ, उनके साथ जो उलझ रहे हैं युवा नेता, उनकी बात हो, ये लगातार जिस समय से सरकार का गठन हुआ है उसी समय से लड़ाई आ रही है। और लड़ाई का निराकरण कहाँ होता है? दिल्ली जाकर। अब दिल्ली में प्रियंका गांधी हो या राहुल गांधी हो, ये लगातार चाहते हैं कि युवा नेतृत्व को ला, आगे लाया जाए। साथ में कांग्रेस यात्रा में वो चल भी रहे हैं, लेकिन है क्या कि मुख्यमंत्री के खिलाफ खुलेआम तौर पर कोई निर्णय लोग नहीं ले पा रहा है। वो उम्रदराज हो चुके हैं, इसमें भी दो राय नहीं है, लेकिन कांग्रेस युवा नेतृत्व की नाम तो ले, लेती है कि युवा नेतृत्व को आगे कर दिया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। ज्योतिरादित्य सिंधिया का केस आपको याद है। ज्योतिरादित्य सिंधिया लगातार वर्षों तक इस प्रयास में रहे कि उनको नेतृत्व में सामने लाया जाए, मुख्य रूप से उनकी भूमिका हो राज्य की राजनीति में, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। नतीजा क्या हुआ, वो कांग्रेस छोड़कर चले गए। तो ऐसे कई, जैसे G G twenty two, G twenty two की बात आती है, कई ऐसे मुद्दे हैं जो कांग्रेस में लगातार उठते रहे हैं, नवीनीकरण को लेकर, बदलाव को लेकर। और सबसे बड़ी बात जो ये सुप्रीम फैमिली पार्टी जो बन चुकी है कांग्रेस, इससे बाहर आने के लिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। बिल्ली के बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, कई लोग आगे आए। गुलाम नबी आज़ाद का उदाहरण आपके सामने है, उनको भी कांग्रेस छोड़कर जाना पड़ा, नया घर बनाना पड़ा, नई पार्टी बनाकर वो जम्मू कश्मीर में चुनाव लड़ सकते हैं। तो इस तरह से रिवाइवल की तो जरूरत है ही। ए के एंटनी 2014 के बाद ही इस बात को रख चुके हैं कि वो तुष्टिकरण की नीति पर कांग्रेस को पुनर्समीक्षा की जरूरत है। आपका इमेज इमेज एंटी हिंदू होते जा रहा है, ये सबसे बड़ा बदलाव लाने की जरूरत है कांग्रेस को। ये अलग बात है कि राष्ट्रीय स्तर पर अब एंटी हिंदू निर्णय लेने का अधिकार या साहस कोई नहीं कर पा रहा है। पहले हम तुष्टिकरण की बात कर रहे थे मुस्लिमों का या कोई दूसरे अल्पसंख्यकों का, लेकिन वो अब स्थिति बदल गई है। तो ये पूरा उठा पटक जो है, ऐसा नहीं है कि बीजेपी को नहीं रोका जा सकता है, लेकिन रोका जा सकता है। लेकिन आपके पास एक बढ़िया नेतृत्व हो जो कायदे से फेवर की राजनीति नहीं करता हो आपस में, बल्कि प्रतिभा के मेरिट की राजनीति करता हो, तभी जाके कांग्रेस में भी रिवाइवल संभव है।
सचिन पायलट जी जब चुनाव हुआ था, प्रदेश अध्यक्ष थे, डिप्टी सीएम रहे, उन्होंने इस्तीफा किया, कांग्रेस ने उनको समझाया था कि आप मुख्यमंत्री बनेंगे। सचिन पायलट जी के बारे में सर आप क्या सोचते हैं और सचिन पायलट जी को आखिर क्या करना चाहिए सर, सीआईएन के माध्यम से सर बताएँ।
सचिन पायलट को क्या करना चाहिए, उनमें तो कोई कमी नहीं है, युवा है, उनके पास सोच है, दृष्टि है, पढ़ा लिखा लड़का है, राजनीति परिवार से आते हैं, तो सचिन को तो मौका देना चाहिए था। लेकिन अब वही बात है, आपको एक और अंदरूनी बात है जानना चाहिए कि कांग्रेस या कोई भी पार्टी फंड पर चलती है और फंडिंग में गहलोत का कोई जोड़ नहीं है। गहलोत फंडिंग में मददगार हैं, सचिन पायलट पर एक उनका एज ओवर है इस मामले को लेकर। लेकिन दूसरी बात है कि इनके पास एक उम्र थी, हाँ अनुभव की कमी है, अनुभव के लिए वो कई दूसरे दूसरे इलाकों से, दूसरे क्षेत्रों से मदद उनको दी जा सकती है, लेकिन ऐसे भी संसदीय राजनीति का तो उनका भी अनुभव हो गया है।
लेकिन सर हिमाचल प्रदेश चुनाव भी सचिन जी के नेतृत्व में जीता गया है सर, इसको भी देखा जाएगा।
बिल्कुल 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 देखा जाएगा, देखना चाहिए, मैं तो वही कह रहा हूँ। लेकिन अब गहलोत के क्या गहरा लगाव है इस कांग्रेस के सुप्रीमो से, ये कहना मुश्किल है। ये दो राय नहीं है कि सोनिया के इतर दोनों भाई बहन अलग विचार रखते हैं सचिन को लेकर। सोनिया हो सकती है कि गहलोत को चाहती हो या गहलोत के फेवर में हो, लेकिन दो, दोनों भाई बहन सचिन के लिए साथ खड़े हैं, लेकिन निर्णय में वैसा देखा नहीं जा रहा है। स्थिति यह है कि प्रदेश छोड़कर सचिन ज़्यादा समय दिल्ली में बिताते हैं या राहुल के साथ इन दिनों यात्रा में जुटे हुए हैं।
सचिन पायलट अगर मुख्यमंत्री का फेस चुनाव तेईस में होने वाला है सर, नहीं बनते हैं तो क्या वो इस्तीफा करके बीजेपी में चले जाएँगे सर?
ये चर्चा बहुत दिनों से है, खास करके ज्योतिरादित्य सिंधिया जब कांग्रेस छोड़े उसी समय दूसरे युवा या जतिन, ये यहाँ जतिन प्रसाद ने छोड़ा, ये सब एक एज ग्रुप के हैं, तो ऐसा माना जा रहा था कि उसी समय ऐसा निर्णय होगा, ऐसा नहीं हुआ। लेकिन 2023 में कुछ निर्णायक चीज़ें देखने को मिल सकती है जिस तरह से सचिन के साथ कांग्रेस कर रही है।
पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह के अशोक गहलोत साबित होंगे, दूसरा कैप्टन अमरिंदर सिंह सर.
नहीं, आ, मैं नहीं मानता हूं, क्योंकि गहलोत की वो पकड़ नहीं है जो कैप्टन की पकड़ थी। बेशक पॉलिटिकल, पॉलिटिकली बहुत बेनिफिटेड नहीं हुए कांग्रेस छोड़ने के बाद, लेकिन कैप्टन की हैसियत गहलोत से बड़ी हैसियत थी, हैसियत है आज भी, तो दोनों की, दोनों की तुलना नहीं की जा सकती है। लेकिन हाँ, गहलोत तो अपने रास्ते पे रहेंगे, सचिन पायलट का रास्ता जुदा हो सकता है।
COUNTRY INSIDE पे स्पेशल ब्रेकिंग आप सुन रहे थे सुनील पांडे सर को। सुनील पांडे सर ने साफ कर दिया है कि अगर सचिन पायलट पर जल्द कांग्रेस नेतृत्व निर्णय नहीं लेता है तो हो सकता है कि वो अपना रास्ता जुदा कर लें। हमारे सहयोगी संडे के साथ कौशलेंद्र, नई दिल्ली से।